वेलकम to MarvelFutureFight HindiIndia. तो चलिए शुरू करते हैं। तो एंटमैन का पीवीई गेम प्ले शुरू करते हैं और ये वीडियो है आर के एम एफ का। तो आर के एम एफ ने स्पेशली डेडिकेटेड ये एक टेस्टिंग वीडियो भेजा है, तो इस टेस्टिंग वीडियो को हम लोग देखेंगे और इसको एनालिसिस करेंगे और इससे फीडबैक हम लोग लेंगे, आर के का फीडबैक कि यहाँ पर मैं एंटमैन कितना ज़्यादा पावरफुल है। तो एंटमैन का यहाँ पर परफॉर्मेंस चेक करने के लिए आर के ने यहाँ पर एंटमैन को लेवल 80 का कर रखा है और प्लस एंटमैन ने यहाँ पर मैं लेवल 80 के बाद में जो परफॉर्मेंस निकल के आया है वो यहाँ पर मैं मेपिस्टो का फेस वन क्लियर करने के लिए लगभग एंटमैन ने 14 सेकंड लिए। अब आगे का बताता हूँ। एंटमैन ने मेपिस्टो को पावर अप करने के बाद में, यानी जो 13 बार है लास्ट के 13 बार सेकंड टाइम सेकंड फेज को क्लियर करने के लिए तकरीबन 15 सेकंड और लिए मेपिस्टो को चार्ज करने के लिए। This is very nice damage. तो मेपिस्टो का जो सेकंड फेस है वो भी यहाँ पर मैं फर्स्ट अच्छे तरीके से कंप्लीट कर लिया है। एक तरीके से ये फर्स्ट फेज है, लेकिन इसके पहले भी कुछ एक आता है, उसको बार को कंप्लीट करने के बाद में ये स्टार्ट होता है और इसको कंप्लीट करना पड़ता है। तो इसको हम लोग का फर्स्ट फेज बोलेंगे और उसके बाद में फर्स्ट फेज काफ़ी अच्छे से क्लियर कर लिया। अभी भी चार मिनट चौबीस सेकंड हुए हैं, यानी एंटमैन का जो परफॉर्मेंस है काफ़ी अच्छा है, नाइस, डीपीएस अच्छा है। ओके, तो आरके का जो एंटमैन है, आरके के कॉमिक कार्ड में एचपी कम है, एचपी कम है, वो एक नेगेटिव पॉइंट तो है ही। साथ में मैंने सीनिकलेक्स के वीडियो में ये पॉइंट भी देखा था, मैंने नल, नल मेपिस्टो वाला गेम प्ले मैंने देखा था, उसमें वहाँ पर मैं क्लियरली एंटमैन जो है वो नल मेपिस्टो के अटैक से एक हिट से भी काफ़ी हद तक एंटमैन की जो एचपी है, हेल्थ पावर है, काफ़ी हद तक कम हो गई थी। तो एंटमैन का जो डिफेंस और जो रिकवरी सिस्टम है वो काफ़ी ज़्यादा वीक है, ये एक इसका एक नेगेटिव पॉइंट है, इतना अच्छा डीपीएस होने के बावजूद। तो इसके नेगेटिव पॉइंट्स के ऊपर में हमें गौर करना चाहिए। अगर कोई चीज़ अच्छी है तो उसके नेगेटिव पॉइंट भी होते हैं, तो वो मैं कवर इसी वीडियो में कवर करके बताऊंगा। तकरीबन अभी यहाँ पर मैं एंटमैन का जो है वो तकरीबन लगभग यहाँ पर मैं मेपिस्टो का लास्ट वाला फेज बचा हुआ है, बारह बार ही बचे और बारह बार के बाद में यहाँ पर स्टेज जो हो जाएगा ख़त्म। यानी आरके ने लेवल 24, मेपिस्टो का लेवल 24 ऑलमोस्ट डेढ़ मिनट के अंदर अंदर क्लियर कर लेगा, डेढ़ मिनट, ऑलमोस्ट डेढ़ मिनट। गाइस मानना पड़ेगा एंटमैन काफ़ी ज़्यादा डीपीएस वाला कैरेक्टर है और लेवल 80 के साथ में, अगर लेवल 70 के साथ में खेलता तो मेरे को थोड़ा सा और क्लियरिफिकेशन मिल जाता। अब लेवल 80 होने की वजह से एडवांटेजेस थोड़े ज़्यादा लग रहे हैं मेरे को, डीपीएस वगैरह बढ़ गया है। लेकिन अगर 70 के साथ में अगर स्टेज 24 पे खेलता तो मैं इसको कंपेयर करना ज़्यादा आसान हो जाता मेरे लिए, इसका पावर लेवल पता करना और ज़्यादा आसान हो जाता। लेवल 80 की वजह से अभी थोड़ा सा और इसका टेस्टिंग वीडियोस मेरे को देखने पड़ेंगे, क्योंकि इतने से मेरा मन तो नहीं भरेगा मेरे को और टेस्टिंग वीडियोस देखने पड़ेंगे, क्योंकि एंटमैन का जो हीलिंग का इशू है वो काफ़ी ज़्यादा मेजर यहाँ पर मैं हीलिंग इशू दिख रहा है। यहाँ पर मैं आर के ने जो वेनम का सिम्बॉट वाले जो यूनिफॉर्म है, ओल्ड वाला यूनिफॉर्म, उसका हिम, हिम <clears throat> उसका हीलिंग का यहाँ पर यूज़ करते हुए एंटमैन को काफ़ी ज़्यादा बार स्विच करा है और मरने से उसको काफ़ी बार बचाया है। तो एंटमैन का जो हीलिंग का इशू है और जो रिकवरी का इशू है वो बहुत बड़ा मेन इशू है। तो यहाँ पर मैं एंटमैन में ये नेगेटिव पॉइंट है। और एक न्यू प्लेयर के नज़रिए से अगर मैं देखूँ या एफ टू बी प्लेयर्स के नज़रिए से मैं देखूँ और फ़ायदा और नुकसान देखूँ एंटमैन के यूनिफॉर्म के, या परचेस करना है या रिकमेंड करना है, तो परचेस करने के लिए कोई दिक्कत नहीं है। डीपीएस अच्छा है, डैमेज अच्छा है, ओके नाइस, प्रॉक फ्रेंडली है, ओके नाइस, अच्छे पॉइंट्स है इसके, कोई नेगेटिव ज़्यादा पॉइंट्स है नहीं। बट एक मेन कैरेक्टर में एक मेन चीज़ होती है डैमेज, अच्छे डीपीएस और अच्छा परफॉर्मेंस के साथ में, अच्छे एनिमेशन के साथ में हीलिंग और ड्यूरेबिलिटी, वो इसमें एंटमैन में कमी है, उस चीज़ की कमी है। यहाँ तक मैंने सिनिकल इसका वीडियो भी देखा है, उसमें भी उसका एंटमैन कई बार उसको चेंज करना पड़ा है, कैरेक्टर को स्विच करना पड़ा है बार बार। तो कहीं ना कहीं एंटमैन की सर्वाइबिलिटी के ऊपर क्वेश्चन सवाल खड़े उठते हैं। तो यहाँ पर मैं एंटमैन का जो वीकनेस है वो उसका हीलिंग और ड्यूरेबिलिटी डिफेंस कम है। और एंटमैन को कौन सा सीटीपी देना चाहिए, काफ़ी सारे लोग मुझे पूछ रहे थे, तो मैं रिकमेंड करूँगा कि डिस्ट्रक्शन दो, वो सही रहेगा, क्योंकि उसके पास में पेनेट्रेशन नहीं है। और रही बात बाकी बोनस की, तो चेन हिट डैमेज उसके यूनिफॉर्म बोनस में दे रखा है, तो उसको सिटी पे एनर्जी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिटी भी डिस्ट्रक्शन की ज़रूरत है। गार्ड पे कम्युनिटी उसके यूनिफॉर्म बोनस में ऑलरेडी दे रखा है। और इसके अलावा और कुछ अगर मिसिंग होगा तो वह है इसका थोड़ा सा हीलिंग, तो हीलिंग इसका थोड़ा बेटर रहता, thirty percent H P recovery थोड़ा रहता तो बेटर रहता। अब हम लोग यहाँ पर देखेंगे एंटमैन का यहाँ पर मैं जेंगरे वाला टेस्ट, और जेंगरे के यहाँ पर मैं कितना क्या परफॉर्मेंस आता है वो देखते हैं। वर्ल्ड बॉस लेजेंड जेंगरे, तो जेंगरे के अगेंस्ट में अभी एंटमैन को टेस्ट करेंगे लेवल नाइन, और देखते हैं एंटमैन का डीपीएस और परफॉर्मेंस और डिफेंस कैसा है, पता करेंगे, जो भी होगा जैसा भी होगा इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर जैसे कि तुम लोग यहाँ पर देख सकते हो आरके का जो एंटमैन है वो यहाँ पर मैं जेंगरे के अटैक से वजह से मारा गया है। लेवल एटी होने के बावजूद भी यहाँ पर कैरेक्टर मारा गया। इसका देखो ऐसा नहीं है कि नहीं मारा जाता, थॉर भी मारता है, आयरन मैन भी मरता है, हल्क भी मरता है, सभी कैरेक्टर मरते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं मरते। कोई कोई कैरेक्टर थोड़ा सर्वाइवेबिलिटी थोड़ी ज़्यादा अच्छी होती है, बट एंटमैन के कंडीशन में थोड़ा सा देखा जाए तो स्पीड टैक का अच्छा कैरेक्टर होने के बावजूद भी इसका जो डिफेंस है वो उतना अच्छा नहीं है, हीलिंग का थोड़ा इशू है। अगर स्किल नंबर फोर टाइम टाइम पे प्रेस अगर नहीं कर पाए तो ऐसे कंडीशन में एंटमैन मारा जाएगा। तो ये उसका एक नेगेटिव पॉइंट है, वो जेंगरे के यहाँ पर वर्ल्ड बॉस लेजेंड में मेरे को देखने को मिल गया।
अब करेंगे यहाँ पर G B R test. Ant Man level 80 के साथ में जी बी आर टेस्ट करेंगे और जी बी आर टेस्ट में यहाँ पर देखते हैं कि एंटमैन का कैसा परफॉर्मेंस है और देखते हैं कितना ये सोलो क्लियर कर पाता है। और यहाँ पर एंटमैन सोलो है, आर के ने यहाँ पर एंटमैन को सोलो करने की कोशिश की है and very nice team. Echo और शूरी का इस्तेमाल करने की कोशिश की गई यहाँ पर सोलो। अगर सोलो अच्छा परफॉर्मेंस दे देता है तो एंटमैन का काफ़ी अच्छा डीपीएस है। और डोरमामू के अटैक से अगर वो सर्वाइबिलिटी उसकी अच्छी रही, डोरमामू स्पीड टाइप का है तो स्पीड टाइप का एंटमैन भी है, तो इससे ये पता चल सकता है कि कितना इसकी सर्वाइबिलिटी और ड्यूरेबिलिटी कैसी है। ये आरके ने काफ़ी अच्छा काम किया है। स्पीड टाइप के डे में ही इसका स्टेज परफॉर्मेंस और टेस्ट एक ही दिन में निकाल लिया, नाइस। अभी और टीयर फोर का टेस्टिंग बाकी है तो उसके भी वीडियो वो अपलोड करेगा, उसके लिए कुछ दिन तक टाइम वेट करना पड़ेगा। और जैसे कि तुम यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हो, यहाँ पर एंटमैन जो है उसको हीलिंग की ज़रूरत पड़ गई है। तो ये है वो रीज़न जिस वजह से मैं एंटमैन को थोड़ा सा डिले करने को बोल रहा था और स्किप करने को बोल रहा था। एंटमैन का डीपीएस अच्छा है, देखो मानता हूँ डीपीएस अच्छा है, काफ़ी सारे वहाँ पर ऑप्शन जो है अच्छे हैं, बट हीलिंग और एचपी का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर कैरेक्टर स्टेज में अच्छा डीपीएस होने के बावजूद भी अगर वो ज़िंदा नहीं रहा लंबे समय तक, तो फिर मतलब ही क्या रहा उस कैरेक्टर का लेने का और उसको बिल्ड करने का। वो सबसे ज़्यादा तो कैरेक्टर को एचपी एचपी के उरू चढ़ा चढ़ा के उसको ज़िंदा रखना पड़ेगा। यानी ये सीधी सीधी ये बात बोलूँ कि अगर कैरेक्टर को ज़िंदा रखना है तो उसको ऑक्सीजन सिलेंडर पे रखना पड़ेगा। ये तो कोई समझदारी वाली बात नहीं है। मानता हूँ कि इसका डीपीएस अच्छा है, अटैक अच्छा है, बट बाकी चीज़ें भी ड्यूरेबिलिटी और डिफेंस भी इंपॉर्टेंट होती है कैरेक्टर की, कि कितना मार झेल सकता है, कितने डोरमामू के अटैक्स सह सकता है। बाय मिस्टेकली अगर कोई एफ टू बी प्लेयर लेके चला जाए लो एच पी लो अटैक के साथ में, तो एंटमैन का सर्वाइबिलिटी अच्छी हो तो उसके लिए वो कैरेक्टर एकदम परफेक्ट रहेगा। लो पावर होने के बावजूद भी एंटमैन से काफ़ी अच्छे तरीके से स्टेज क्लियर करेगा। अगर एंटमैन का डिफेंस और एचपी अगर अच्छी रहती है, रिकवरी अच्छी रहती है, तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस निकल के आएगा। तो ये एक इसका नेगेटिव पॉइंट है एंटमैन का। एंटमैन का एंटमैन जीबीआर के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा डीपीएस वाला कैरेक्टर है स्पीड टाइप कैटेगरी में, better than Black Widow, better than Shuri and better than Miss Marvel तो नहीं बोल सकता, क्योंकि मिस मार्वल का अगर लेवल एट्टी टीयर फोर आता है तो मिस मार्वल बेटर परफॉर्म करेगा, करेगी एंटमैन से। और uh, मैं एंटमैन को डीपीएस के मामले में स्पाइडरमैन से बेटर बोलूँगा, लेकिन सर्वाइबिलिटी के मामले में स्पाइडरमैन इसका बाप है। और पीवीपी सेक्शन की बात करूँ तो एंटमैन का बाप रहेगा यहाँ पर स्पाइडरमैन डेफिनेटली, क्योंकि स्पाइडरमैन तो बाप है भाई, उसको उसकी बराबरी तो अभी तक स्पीड टाइप में कोई नहीं कर सकता फिलहाल के कंडीशन में। और उसकी जो सर्वाइबिलिटी और ड्यूरेबिलिटी और जिस तरीके से उसको बोनस मिले भाई साहब, वो बहुत कमाल का बोनस परफॉर्मेंस दे रहा है। स्पाइडरमैन की बात कर रहा हूँ मैं। और एंटमैन की बात करूँ तो पीवीई सेक्शन में ये अच्छा है, पीवीपी सेक्शन में हक देगा, पीवीपी वाले इसका बोनस नहीं है। पेनेट्रेशन, इग्नोर टारगेटिंग इफेक्ट और एचपी और रिकवरी और डिफेंस, ये तीनों चारों पाँचों छः चीज़ें इसमें कमी है। तो ये वजह से ये कैरेक्टर काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर मैं मार खा रहा है। और इसका डिफेंस एक मेन मेजर पॉइंट है, नेगेटिव पॉइंट, जो इसको कैरेक्टर को सर्वाइबिलिटी की बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। तो अगर समझो उन प्लेयर्स का जिनका एच पी फिफ्टी परसेंट से ऊपर ऊपर है कॉमिक कार्ड में या उनके कैरेक्टर के इसमें, समझ लो मान के चलो कि ज़्यादा अच्छा है, तो उनके लिए एंटमैन अच्छे से परफॉर्म करेगा। लेकिन फिर भी कैरेक्टर को स्विच करते करते एंटमैन को बचाना पड़ेगा क्योंकि वो स्टेज में मारा जाएगा अगर उसको सही से परफॉर्म नहीं किया तो। तो उसका हीलिंग थोड़ा कम है, ट्वेंटी परसेंट का हीलिंग मतलब बहुत कम हो गया, कम से कम थर्टी और उसके पैसिव में ट्वेंटी या टेन परसेंट का भी देते हैं, पाँच सेकंड में एक बार या ऐसा कुछ, पंद्रह सेकंड में एक बार या दस सेकंड में एक बार ऐसा कुछ देते पैसिव में भी, तो उससे हीलिंग थोड़ा और बेटर हो जाती, जैसे स्पाइडरमैन को दिया हीलिंग, बाकी स्किल्स में भी है पैसिव में भी है, तो वैसे ही कुछ हीलिंग देते तो बेटर हो सकता था, एंटमैन थोड़ा अच्छे से परफॉर्म करता। ट्वेंटी परसेंट हीलिंग थोड़ा कम हो गया, थोड़ा बेटर हो सकता था। डिफेंस कम है, एटी के बढ़िया है, डैमेज बढ़िया है, परफॉर्मेंस ठीक है, बट ड्यूरेबिलिटी और डिफेंस थोड़ा वीक है। वो बार बार मैं रिपीट इसलिए कर रहा हूँ कि ताकि तुमको समझ में आए कि लेने से पहले सोच लो, अगर तुम उस चीज़ को लेने के लिए जा रहे हो तो उसके नेगेटिव पॉइंट भी तुमको पता होने चाहिए कि हाँ ये इसके नुकसान है, अगर लेता हूँ और स्टेजेस में अगर बार बार मर गया तो भाई नुकसान होगा। तो ऐसा इससे बेटर ये है कि तुम इससे बेटर कैरेक्टर लो, थोड़ा वेट करना पड़े चढ़ेगा, बट हीलिंग और ड्यूरेबिलिटी और डिफेंस अच्छी चाहिए। परफॉर्मेंस तभी अच्छा होगा जब वो कैरेक्टर जिंदा रहेगा स्टेज में, अगर वो जिंदा ही नहीं रहा तो कोई काम का ही नहीं रहा, तो थोड़ा ध्यान ध्यान से। और एंटमैन का यूनिफॉर्म लेना है तो ले सकते हो, नहीं तो फिर वेट करो कैंग का, और फिर कैंग के आने के बाद में चाहो फिर डिसीजन ले लेना, लेना है नहीं लेना है, फिर आराम से सोचो।